Rahul Vaidya की गर्लफ्रेंड Disha parmar हो गई है ट्रोल। आखिर ट्रोलर्स के निशाने पर क्यों आई है Disha parmar, बताऊंगी आपको इस वीडियो में पूरी खबर। नमस्कार, मैं स्निग्धा स्वागत करती हूं आप सभी का हमारे चैनल पर। आपको बता दें कि Rahul Vaidya की गर्लफ्रेंड Disha parmar आजकल काफी ज्यादा सुर्खियों में बनी हुई हैं। अब उनके हर एक ट्वीट पर हर एक फैंस की नजर है। ऐसे में आपको बता दें कि हाल में ही Disha parmar ने एक ट्वीट किया था जो कि शोना शोना सॉन्ग के लिए है। बेसिकली ये सिडनाज फैंस को बुरी लग गई। ऐसे में Disha parmar ने ये ट्वीट किया है, how could I stop myself from listening this song Shona Shona, it's really addictive. Actually Disha parmar का कहना है कि ये गाना मैं खुद को बिल्कुल नहीं रोक पाती हूँ इस गाने को सुनने के लिए, क्योंकि ये गाने में एक अलग सा नशा है। ये गाना बेहद ही बेहतरीन है। शोना शोना की तारीफ कर रही हैं, यानी कि सिद्धार्थ और सना यानी कि शहनाज गिल का गाना शोना शोना को Disha parmar सुन रही थी, जिसके बाद उन्होंने ये बेहद ही अच्छा और प्यारा सा कमेंट किया था शोना शोना के रिगार्डिंग कि उनको ये गाना बेहद ही पसंद आया है और इस गाने में एक अलग सा ही नशा है, वो एडिक्टिव हो गई है इस गाने के लिए। लेकिन आपको बता दें कि अब इस ट्वीट के लिए ट्रोलर्स ने इन्हें क्यों किया है ट्रोल। अब आपको बता दें कि बात यह है कि एक्चुअली सिडनाज फैंस को ये लग रहा है कि Disha parmar कहीं ना कहीं वोट के मांगने के लिए यानी वोट अपील करने के लिए वो सिडनाज फैंस का दिल जीतना चाहती हैं, लेकिन सिडनाज फैंस बिल्कुल भी Rahul Vaidya के सपोर्ट में नहीं है। Rahul Vaidya को भगोड़ा कह रहे हैं। तो इस तरीके से सिडनाज फैंस लगातार Rahul Vaidya के सपोर्ट में तो नहीं है, इस वजह से Rahul Vaidya को सपोर्ट नहीं करेंगे। और ये भी कहा, कह रहे हैं कि Disha parmar अगर आप कोशिश कर रही हैं कि हमसे ये वोट ले लें तो ये बिल्कुल नहीं होगा। तो इस वजह से Disha parmar हो गई हैं ट्रोलर्स के निशाने पर आ गई हैं और हो गई हैं ट्रोल। वेल, इस खबर पर आप क्या कहना चाहेंगे कमेंट करके बताएं हमारे कमेंट सेक्शन में। तमाम बॉलीवुड और टीवी दुनिया से जुड़ी हर एक खबरों के लिए देखते रहिए हमारा चैनल।